हेलो थ्रीन फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे और बढ़िया होना भी चाहिए। तो चलो, लाइक का बटन दिख रहा है ना? हाँ हाँ, तो बस उसे प्रेस कर दो। शेयर भी प्रेस कर ही देना यार, शेयर कर लो चैनल को जहाँ जहाँ कर सकते हो। एंड हाँ, सब्सक्राइब ऑल्सो कर दो। कमेंट सेक्शन के लिए तो तुम लोग नहीं करते कमेंट, क्योंकि मैं मान के चलता हूँ तुम लोग बन जाते हो सोले के ठाकुर, तुम्हारे पास कमेंट करने के लिए हाथ ही नहीं है। तो जिन लोगों के पास है तुम लोग जाओ और कमेंट कर दो यार, जो दिल आए वो कमेंट कर दो। अभी आ जाते हैं सीधा ही पिछले एपिसोड की तरफ और देख लेते हैं पिछले एपिसोड में क्या हुआ था। तो जो पिछला एपिसोड था उसमें देखा हुआ होता है हमने कि जो आसपास का टॉम्ब का सील होता है वो धीरे धीरे वीक हो रहा था। आसपास के जो रुइंस थे वो भी ग्लो होते होते फेड आउट हो रहे होते हैं और जैसे ये रुइंस पूरी तरीके से बुझ जाते हैं या ग्लो होना बंद हो जाते हैं, हम देखते हैं कि वो बैरियर ऑफ सील ओपन हो जाती है। अब इसके ओपन होते ही ये जो लोग थे पावरफुल क्लेन के, जहाँ पे चार एशियंट क्लेन के और दो आई मीन तीन नॉर्मल लाइफ डेथ वर्ल्ड के, ये सभी लोग सबसे पहले इंटर होते हैं। जिसके बाद पूरी की पूरी भीड़ अंधा कूद जाती है अंदर की तरफ। जॉन भी ऑब्वियसली अंदर की तरफ जाता है और जब जॉन अंदर जाता है और बाहर निकलता है उस पोर्टल से तो देखता है कि एक अलग ही वर्ल्ड है जहाँ काफी दूर दूर तक काफी सारे प्लेस है। तभी वहां पे जॉन ने देखा था कुछ नए नए बंदे ऊपर आसमान से टपके थे, लेकिन नीचे के बीस्ट उन्हें सीधा ही मुंह के अंदर डाल के चबा लेते हैं। जिसके बाद ब्लड फिगर ने जॉन को बताया था कि ये सब ऐसा है, ये भी इनहेरिटेंस बीस्ट है, तुम्हें इनसे अलर्ट रहना चाहिए और सेंटर की तरफ जाना चाहिए जो कि नॉर्थ डायरेक्शन पे है। जिसके बाद जॉन नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ भागता है। उसी टाइम पे हमने देखा था blood moon cliff, sorry maple moon cliff पे लिन फैमिली को, जहां पे यूनर अपने रूम में डली हुई थी और लिन किंग कुछ यंग डिसाइबल्स को ट्रेन कर रहा था। और यंग डिसाइबल्स उससे पूछ रहे होते हैं कि वो लड़की आठ मंथ से सो रही है लेकिन कभी भी अभी तक वो बाहर नहीं आई, ना ही वो जागी। तभी हम देखते हैं कि लिन किंग उन्हें इस चीज के बारे में बात करने से मना करता है और उन्हें लाइफ डेथ रियलम के बारे में बताता है। उसी टाइम ह्यूनर के रूम से तेज फ्लक्चुएशंस जनरेट होते हैं, जो देखकर वहां पे गश्त लगा रहे गार्ड भी पहुंच गए थे, लेकिन तभी लिंजुआन वहां आते और उन्हें यहां से भगा देते हैं। और इसके बाद अंदर जाकर वो यूनर को देखते जो बेहोश थी, तो वो महसूस करते कि यूनर की पावर और उसकी ब्लड पावर दोनों ही काफी ज्यादा इंक्रीज हुए हैं, जो देखकर कुछ एल्डर्स को जेलसी भी फील होती है। जिसके बाद लिंजुआन यूनर को उठाते हैं और कहते हैं चलो मेरे साथ चलो, हम भी तो देखें आखिरकार तुम्हें कितना फायदा हुआ। जिसके बाद यूनर उनके साथ पीछे पीछे जाने लगती है। एपिसोड मैंने वही एंड किया था, तो आओ देखते हैं अब इस एपिसोड में क्या होने वाला है। आई होप कि ये एपिसोड पिछले वाले से ज्यादा बेटर होगा। हालांकि यहाँ पे आसपास का जो माउंटेन था वो अब शांत हो गया होता है, लेकिन अचानक ही माउंटेन एक बार फिर से कांपता है। लेकिन इस बार जो लोग शांत हो गए थे वो तुरंत ही आसपास के फ्लक्चुएशन को महसूस करते हैं।
यहाँ तक कि एल्डर्स जो अभी यूनर के दबाव को महसूस कर चुके थे, वो भी इस टाइम पे काफी हैरान होते हैं। उन्हें यूनर की बॉडी से जो ऑरा महसूस हो रहा था एक काफी एशियंट और ऐसा महसूस हो रहा था मानो जैसे कई सालों से सो रहा कोई ड्रैगन जाग गया हो। यहाँ तक कि इस ऑरे ने मार्शल आर्ट ट्रेनिंग ग्राउंड और लिन फैमिली के कई एल्डर्स के इंप्रेशन बदलने में मजबूर कर दिया था। यहाँ तक कि जो ट्रेन कर रहे डिसाइबल्स होते हैं वो तुरंत ही कहते हैं, क्या ये मिस यूनर हैं जो क्रिंसेट पवेलियन में सो रही थी, क्या वो जाग गई? सभी डिसाइबल्स ने जब इतने पावरफुल ऑरे के साथ इस ब्यूटीफुल फिगर को देखा होता तो वो एकदम खुशी से चिल्ला उठे थे। यहाँ तक कि लिन जुआन जिनकी पावर सेवन स्टार इंटरमीडिएट लेवल के पीक पर थी, वो भी यूनर के ऑरे को महसूस करके थोड़ा सा हैरान थे, क्योंकि ये जो प्रेशर था वो ब्लड से आ रहा था। यहाँ जो भी यूनर को देख रहा होता है सभी की आंखों में एक अलग ही तारीफ भरी नजर होती है। यहाँ तक कि पवेलियन में बैठे हुए कई एल्डर्स भी इस ऑरे को महसूस करते हैं। उन्हें भी यकीन नहीं था कि वो इस ऑरे की बराबरी कर पाएंगे। वो तुरंत ही कहते हैं, ये लड़की बहुत ज्यादा भयानक है और पावरफुल। कोई भी यहाँ तक कि पवेलियन के एल्डर भी एकदम सरप्राइज थे अचानक से यूनर के ऑरे में बदलाव को देखकर। वो तुरंत ही कहते हैं, ये ऑरा सिक्स स्टार के स्टार्टिंग लेवल का होना चाहिए, लेकिन यह वास्तव में अनबिलीवेबल है कि इस लड़की की एज अभी भी बहुत ज्यादा नहीं है। मुझे उम्मीद नहीं थी कि वो इस लेवल तक पहुंच गई। यहाँ तक कि वो लड़का जियो यान, वो भी भयानक तौर पर पावरफुल है और ये लड़की भी बिल्कुल उसी की तरह। ये दोनों एकदम परफेक्ट मैच हैं। इनकी पावर को देखते हुए कहीं मैं बेहोश ना हो जाऊं। तभी एक और आवाज आती है, हाँ हाँ, ये दोनों लोग वास्तव में काफी खतरनाक और पावरफुल शैतान जैसे हैं जो एक दूसरे के लिए परफेक्ट मैच है। क्रिंसेट पवेलियन में फैले हुए ऑरे को महसूस करते हुए माउंटेन रेंज से फुसफुसाहट की आवाजें आ रही होती है और इन आवाजों में शौक और सरप्राइजिंग वर्ड्स को सुना जा सकता था, यानी कि एल्डर्स लोग या जो भी होते हैं वो भी काफी हैरान थे। तभी एल्डर कहता है, ये वास्तव में लिंगसी जो डाउडी लेवल का एक स्ट्रॉन्ग पर्सन है जिसे हमारे लिन फैमिली का फर्स्ट डिसाइबल भी माना जा सकता है, जिसे हमने इन सालों में अपने साथ शामिल किया और वो लिन फैमिली का मेन डिसाइबल भी बन गया। साथ ही इस टैलेंट के साथ उसके पास कुछ ईगो भी है, लेकिन इस लड़की के ऑरे को देखते हुए और इस लड़की की बॉडी से अनलेस हो रहे ईगो को या इसकी बॉडी प्रेजेंस से झलक रहे ईगो को देखते हुए मुझे लगता है यूना नाम की इस लड़की के सामने वो लड़का जो अभी हमने शामिल किया वो बात करने लायक भी नहीं है। दूसरे इस टाइम पे लिंकिंग भी कहता है, वास्तव में ये लड़की ब्रदर जो यान की तरह ही कुछ खतरनाक डरावनी है। इसने वास्तव में कितनी खतरनाक पावर को अनलेस किया है। इस टाइम पे लिंकिंग को भी झटका लगा हुआ होता है। आखिरकार वो धीरे धीरे खुद को वापस कंट्रोल में ले लेता है और अजीब सी स्माइल उसके चेहरे पर दिखाई देती है। ऐसा लग रहा था जब उसने पहली बार यूनर को देखा तो उसका ऑरा या पावर इतनी ज्यादा नहीं थी और उसे पता था कि उसकी पावर थ्री स्टार के नीचे होनी चाहिए थी, लेकिन इस छोटे से आठ महीने का टाइम के अंदर उसकी पावर सीधा ही सिक्स स्टार के स्टार्टिंग लेवल पर पहुंच गई, जिसके कारण बंदे को अपने कल्टीवेशन पे और कल्टीवेशन की स्पीड और पाथ पे शक हो रहा था।
क्या क्या वास्तव में ऐसे डिफॉल्टर टैलेंटेड पर्सन के साथ उसे कंपेयर किया जा सकता है? वो तुरंत ही कहता है, वास्तव में ये ब्रदर जो यान की वाइफ है। यहाँ तक कि आसमान में लिंकुई और लिंगमैंग भी हवा में खड़े होते और उनकी आंखें यूनर की तरफ देख रही होती हैं। सबसे पहले तो लिंकुई एकदम हैरान होता है। दूसरा इस टाइम पे लिंजुआन और अदर लोग जो आसमान में थे लिंकुई और लिंगमैंग को स्माइल करता हुआ देखते हैं तो वो दोनों ही अपना सिर हिलाकर उन्हें रिस्पेक्टेडली ग्रीट करते हैं। दूसरा लिंजुआन तुरंत ही कहते हैं, आखिरकार आठ महीनों बाद ये लड़की जाग गई और इसके जागने से इसे बहुत फायदा हुआ है। इस तरीके से अब मैं जोयान को एक जस्टिफिकेशन दे सकता हूँ। साथ ही इस छोटी लड़की की किस्मत बहुत अच्छी है, न केवल इसने अपने ब्लड ट्रांसफॉर्मेशन को पूरा किया बल्कि अपने कल्टीवेशन को भी सिक्स स्टार पर ब्रेक थ्रू कर लिया। अगर मुझे उम्मीद है कि यह सच है तो इन आठ महीनों के अंदर इस लड़की को अपने ब्लड के अंदर जो एनर्जी थी उसे कंडेंस करना चाहिए था और डाउडी के नियमों को भी समझना चाहिए था। साथ ही एक झटके में उसे तोड़ने की तैयारी करनी चाहिए। जिसके बाद लिंजुआन यहाँ पे यूनर को गाइड करते हुए कहते हैं, ठीक है तो तुम्हें डाउडी के रियलम को ब्रेक थ्रू करने के लिए अब कुछ लॉ पावर्स को समझना होगा, क्योंकि इन पर्सनल कुछ नॉर्मल लॉस को समझ के आप अपने कल्टीवेशन के दायरे को तोड़ सकती हैं और उसके लिए आप अपने ब्लड ट्रांसफॉर्मेशन पर भरोसा कर सकती हैं, जिसके बाद आप एक ऐसे पॉइंट पर पहुंच सकती हैं जो किसी को भी सरप्राइज कर सकता है। इस समय लिंजुआन ने स्माइल करते हुए जो कुछ भी कहा होता है यूना ने चुपचाप उसे सुना होता है। आखिरकार वो आठ महीने से सो रही थी, उसे नहीं पता था कि माहौल क्या है और चीजें कैसी है। अब जबकि हर कोई कंफ्यूज था तो आसमान में फैला हुआ उसका ड्रैगन जैसा जो ऑरा होता है दस मिनट तक फैलने के बाद आखिरकार गायब हो जाता है। और जैसे ही यूनर का प्रेशर पूरी तरीके से गायब हुआ था, आसमान में यूनर की जो फिगर होती है पूरी तरीके से सबके सामने आ जाती है। उसकी बॉडी की जो स्किन होती है अचानक इस टाइम पे हिल रही होती है और उसके शरीर की हड्डियां भी एकदम कड़कड़ाने की आवाज के साथ फूट रही होती है। साथ ही यूनर इस टाइम पे काफी ज्यादा आलसी लग रही थी क्योंकि सो के उठी थी ना। साथ ही अपनी बॉडी में रिलैक्स को महसूस करते हुए वो तुरंत ही एक तेज सांस लेती है और तुरंत ही कहती है, सिक्स स्टार डाउडी, क्या वास्तव में यह एक स्ट्रॉन्ग पावर है? यह वास्तव में काफी सरप्राइजिंग है। आसमान के ऊपर यूनर की व्हाइट बोन्स थोड़ी थोड़ी सिकुड़ गई होती हैं। वो अपनी पूरी बॉडी में खतरनाक ऑरे को मैंने महसूस कर सकती थी। यहाँ तक कि यूनर की ब्यूटीफुल फिगर और पावर को देखते हुए भला कोई लौंडा ऐसा कैसे हो सकता था जो उसके अट्रैक्शन में ना आए। जिसके बाद यूनर तुरंत ही कहती है, ब्रदर जुआन, अब मैं भी सिक्स स्टार डाउडी लेवल पर पहुंच गई हूँ। अब मैं आपके साथ कदम से कदम मिलाकर लोगों से फाइट कर सकती हूँ। अब मैं आपको कभी भी पीछे नहीं खींचूंगी। इसी टाइम पे आसमान में दो फिगर अपीयर होती हैं जो तुरंत ही यूनर की तरफ दौड़ पड़ती हैं और ये दो फिगर ऑब्वियसली यूनर के फादर गु युआन और दूसरे पर्सन झुकून होते हैं। इस टाइम पे यूनर की सफेद हथेलियां फैली हुई थी और तुरंत ही अचानक पकड़ के साथ उसके सामने का जो प्लेस होता है एक अजीब तरीके से क्रैक हो गया होता है। ये जो यूना ने अभी अभी चीज परफॉर्म की थी ये सिक्स स्टार डाउडी लेवल के वॉरियर का अनबीटेबल स्किल स्पेस फ्रीजिंग या स्पेस गेज होता है। हालांकि लापरवाही से ऐसा करने के बाद यूनर थोड़ा सा स्माइल करती है और इस पावर को महसूस करते हुए उसे काफी अच्छा महसूस हो रहा होता है।
जिसके बाद यूनर की बॉडी की फाइटिंग कोई धीरे धीरे बढ़ती है और हम देखते हैं पर्पल गोल्डन फाइटिंग कोई उसकी बॉडी पे अपेयर होकर उसके हाथ को कवर कर लेती है। यूनर इस टाइम पे अपने हाथ में जो पावर महसूस कर सकती थी वो काफी पावरफुल थी, जैसे मानो ये स्पेस को एक झटके में तोड़ सकती हो, जिसे महसूस करते हुए यूनर के चेहरे पर अचानक ही एक ब्राइट स्माइल दिखाई देती है। हालांकि उसने वास्तव में इसे हासिल कर लिया था, इसलिए इस टाइम पे अगर यूनर का सामना उस पावरफुल बारबेरियन बंदे से होता है जिसने उसे पिछली बार घायल किया था, तो अब ये कहने की हिम्मत वो नहीं कर सकता कि वो यूनर को फिर से हरा सकता है। यहाँ तक कि यूनर भी अपनी पावर के साथ अब फाइव स्टार और सिक्स स्टार के स्ट्रॉन्ग बारबेरियन बंदों को पेल तो सकती है। आखिरकार एक सिक्स स्टार डाउडी और टू स्टार डाउडी के बीच अंतर बहुत बड़ा था, और जब जियो यूनर टू स्टार के साथ फाइव स्टार के बॉयर के साथ फाइट कर सकती थी, भले ही उसके लिए उसने अपने क्लेन ब्लड लाइन की फॉरबिडन टेक्निक का यूज किया था, तो अब अगर यूनर इस टाइम पे उससे फाइट करती है तो ये कोई बड़े सस्पेंस की बात नहीं होगी। आखिरकार आप जब एक बार फाइव स्टार में ब्रेक थ्रू करके सिक्स स्टार पे ब्रेक थ्रू कर लेते हैं तो आपकी बॉडी में काफी सारे ट्रांसफॉर्मेशंस होते हैं, और प्रेजेंट टाइम पे यूनर भी उन ट्रांसफॉर्मेशंस को महसूस कर चुकी है। अब वो एक नॉर्मल लड़की नहीं है, अब एक सिक्स स्टार का वॉरियर भी उसे आसानी से हराने में कैपेबल नहीं होगा। जिसके बाद यूनर गुस्से से अपनी आईब्रोज को उठाते हुए कहती है, बारबेरियन लोगों, तुम्हें कभी ना कभी इस कर्ज की कीमत चुकानी पड़ेगी। उसकी पूरी बॉडी में एक कोल्डनेस चारों तरफ अनलेस होती है। हालांकि वो हैवीली इंजर्ड हो गई थी, लेकिन वहां उसे ब्लड लाइन म्यूटेशन के कारण काफी ज्यादा फायदा हुआ था, लेकिन फिर भी वो उस चीज को आसानी से नहीं भूल सकती कि यह हालत उसकी किसके कारण हुई थी। हालांकि जब यूनर ये सोच रही होती तभी तेज हवा की आवाजें आती हैं और गुयुआन और झूकुन यूनर के पास आते हुए कहते हैं, यूनर तो आखिरकार तुम जाग गई। इस टाइम पे झूकुन ने सीधा यूनर के कंधे को थपथपाया होता, क्योंकि पिछले आठ महीनों में उन्होंने देखा था कि यूनर कितने ज्यादा परेशानी से गुजरी थी। तभी यूनर कहती है, हाँ हाँ आपका धन्यवाद सीनियर झूकुन, और तुरंत ही रिस्पेक्टेडली उन्हें ग्रीट करती है। तुरंत ही कहती है, धन्यवाद फादर, मुझे पिछले आठ महीनों में पर्याप्त नींद मिली है, अब मैं एकदम ठीक हूँ। जो सुनकर झूकुन और गुयान भी अपना सिर हिला देते हैं। वो रिलैक्स फील करते हैं कि आखिरकार यूनर ठीक है, जिसके कारण वो जोयान को कम से कम एक जस्टिफिकेशन तो दे पाएंगे। यहाँ तक कि यूनर जब गुयान को देखते हैं तो वो तो लगभग खुशी से रोने वाले होते हैं। हालांकि उनके चेहरे को देखते हुए वो बहुत ज्यादा एज के लग रहे थे, लेकिन वो यूनर को देखकर ऐसे रो रहे होते जैसे मानो उन्होंने कई साल से यूनर को नहीं देखा। आखिरकार वो अभी भी यूनर के थे तो फादर ही, चाहे भले ही वो कितने ज्यादा कोल्ड या स्ट्रॉन्ग क्यों ना हो, अपनी बच्ची से प्यार को वो अपने से अलग नहीं कर सकते थे। साथ ही डुइक्वी कॉन्टिनेंट का एम्परर, जो डाउडी कॉन्टिनेंट का पीक पावर हाउस हुआ करता था, वो वास्तव में यहाँ पे रो रहा था। यहाँ तक कि अपने फादर को रोता हुआ और स्माइल करता हुआ देखकर यूनर का दिल वो भी थोड़ा सा मेल्ट हो गया होता है। एक पल के लिए उसे नहीं पता था कि क्या कहना है। हालांकि इस टाइम पे गुयान खुद को कंट्रोल करते हैं। वो तुरंत ही कहते हैं, बस जाग जाओ बेटी, तुम बस ऐसे ही जागती रहो, आखिरकार तुम जाग गई, मैं बहुत खुश हूँ। हालांकि गुयान के चेहरे पर बह रहे आंसू ऑब्वियसली यूनर के लिए उनके प्यार को अपने आप दिखा रहे थे। इस टाइम पे लिंजुआन भी स्माइल करते हुए कहता है, ब्रदर गुयान, यूनर पहले ही जाग चुकी है, यहाँ तक कि आपने महसूस नहीं किया, उसकी ताकत भी बढ़ चुकी है, यह डबल खुशी की बात है।
तो आप इस चीज के लिए क्या कहना चाहेंगे? लिन जुआन ने जो कहा उसे सुनकर यूनर और गुयान ने भी थोड़ा सा हिलाया था। तभी गुयान भी हंसते हुए कहते हैं, लिन जुआन सही है, ये वास्तव में एक अच्छी बात है, हमें ऐसा नहीं होना चाहिए, तो चलो नीचे चलते हैं। तो यूनर, क्या आपकी ब्लड लाइन का फ्यूजन हो चुका है और ब्लड लाइन ट्रांसफॉर्मेशन सक्सेसफुल हो गया? जैसे ही गुयान और अदर लोग लिन जुआन के घर की तरफ लौटते हैं, गुयान रास्ते में यूनर से पूछते हैं। तब यूनर कहती है, हाँ फादर, मुझे अपने ब्लड का फ्यूजन कंप्लीट महसूस हो रहा है। और एक पल के लिए झिझकने के बाद वो जवाब देती है। तभी एल्डर जुकुन तुरंत ही कहते हैं, वैसे तुम्हारी पावर कितनी है प्रेजेंट टाइम पर? जो सुनकर यूनर एक पल के लिए सोचते हुए शांति से जवाब देते हुए कहती है, ये सिक्स स्टार डाउडी लेवल के स्टार्टिंग लेवल के आसपास होनी चाहिए। वैसे फादर, क्या फादर बता सकते हैं ब्रदर जुआन अभी तक वापस नहीं आया? जो देखकर गुयान तुरंत ही कहते हैं, नहीं, उसे अब एशियन प्लेस में होना चाहिए। साथ ही उस एशियन प्लेस पे एक एशियन डू एंसेस्टर लेवल के पावर हाउस का रुइंस ओपन किया गया है और मुझे लगता है कि जुआन के बिहेवियर को देखते हुए उसे वहां जरूर जाना चाहिए। इस समय लिन जुआन ने यूनर को इस जगह के बारे में सब कुछ बता दिया होता है, जिसके बाद ये लोग ऑब्वियसली कुछ यहाँ वहाँ की बातें करते हैं। यूनर और गुयान और सभी लोग इस टाइम पे काफी ज्यादा चिल और शांत होते हैं, जिसके बाद लिन जुआन और जुकुन यहाँ से चले जाते हैं। जिसके बाद वापस से सीन शिफ्ट होता है और हमें दिखाया जाता है एशियन प्लेस पे लाइफ डेथ ग्रेवयार्ड का, जहाँ एशियन टोरा चारों तरफ बड़ा बिखरा हुआ था और एक डेसोलेट मैदान चारों तरफ दिख रहा होता है। इस टाइम पे शांत मैदान के अंदर तेज हवाओं की अनगिनत आवाजें सुनाई दे रही थी, जहां तुरंत ही ancient Tianlong clan, Tianji clan, Buliang sect और जुआंगबिंग सेक्ट, यहां तक कि लाइफ डेथ रियलम की तीन मेबर मेन मेजर पावर हाउसेस भी आ जाते हैं। यहाँ तक कि उनके पास पास्ट में पावरफुल लोगों द्वारा अरेंज कराए गए मैप भी होते हैं। इस टाइम पे एशियन तियानलोंग के हुओ युआन ने अपने लोगों को लीड करते हुए कहा होता है, मुझे पता है कि जो लोग अब यहाँ पर खड़े हुए हैं वो सभी एशियन कॉन्टिनेंट या फॉरबिडन प्लेस के स्ट्रॉन्ग सोल्जर्स और आर्मीज हैं जो बेहद पावरफुल है। लेकिन मुझे पता है कि आप सभी के पास अपने अपने हाथों में एक एक मैप है। साथ ही हम लाइफ और डेथ टॉम के वेस्ट में हैं, तो जब तक हम इस डेसोलेट प्लेस को पार करते हैं और डेथ दलदल को पार करते हैं, हम जल्द से जल्द लाइफ डेथ टॉम के रियल प्लेस में पहुंचने में कैपेबल हो सकते हैं। इसलिए मुझे आज मुझे उम्मीद है कि हर कोई अपनी अपनी डायरेक्शन को एक्सेप्ट करेगा और आपस में फाइट नहीं करेगा। हम में से हर किसी को अपनी ताकत के हिसाब से ट्रेजर्स के लिए फाइट करनी चाहिए। यह कैसा रहेगा? हुओ युआन ने यह कहा होता है तो हर कोई थोड़ा सा चौंक गया होता है और एक पल के लिए सोचने के बाद सभी लोग अपना सिर हिला देते हैं। यहाँ तक कि वो ताकतें जिनने आमतौर पर एक दूसरे के साथ दुश्मनी बना रखी थी, एशियन तियानलोंग क्लेन के समझौते पर वो लोग भी बिना किसी शर्त के एग्री हो जाते हैं। सभी के रिएक्शन को देखकर हुओ युआन भी सेटिस्फाइंग तरीके से सिर हिलाते हुए तुरंत ही कहता है, क्योंकि सभी लोग सहमत हैं तो चलो चलें फिर सबसे पहले उस जगह पर पहुंचते हैं। और ऐसा कहते हुए एशियन तियानलोंग क्लेन के मूवमेंट टाइप बैटल स्किल को वो एक्टिवेट करता है। एशियन तियानलोंग क्लेन के पावरफुल लोगों को जाता हुआ देखकर अदर आर्मीज ऑब्वियसली उन्हें फॉलो करती हैं और ये पूरा का पूरा प्लेस एकदम शांत हो गया था। कभी कभार इसमें लोगों को ऊपर से गुजरता हुआ देखा जा सकता था, जो कि ऑब्वियसली चिट्टे पुट्टे लोग थे, जो शायद सोलो ट्रेवलर या कल्टीवेटर थे। हालांकि ये डेसोलेट प्लेस काफी शांत था और केवल तेज हवा की आवाज यहाँ पे सुनी जा सकती थी। साथ यहाँ किसी को नहीं पता था कि कितना टाइम लगा, लेकिन यहाँ अचानक ही एक आवाज आती है और एक ब्लैक फिगर दिखाई देती है। और ये ब्लैक फिगर कोई और नहीं बल्कि अपना चूतिया ठरकी होता है, जो तुरंत ही कहता है वो कुछ टाइम पहले ही गए, हमारे पास अभी भी उन्हें पकड़ने का टाइम है। साथ ही डेथ दलदल यहाँ से ज्यादा दूर नहीं, इसीलिए अगर हम एक्शन लेते हैं तो इस समय हम वहाँ पर पहुंच जाएंगे। जोयान के दिल में जो ब्लड फिगर होती है वो जोयान को गाइड कर रही होती है, जो सुनकर जोयान अपना सिर हिलाता है और उस डायरेक्शन की तरफ देखता है जहाँ पेशेंट तियानलोंग क्लेन जा रहा था। तो जोयान के चेहरे पर एक स्माइल होती है, क्योंकि अच्छी बात थी कि जोयान को इसके बारे में पता है कि ये लोग कहाँ जा रहे हैं और ऑब्वियसली जो यान भी तो यहाँ पे ट्रेजर हंटिंग के लिए ही आया था, तो जॉन भला उस चीज को कैसे छोड़ सकता था। इसलिए जॉन अपनी आंखों को थोड़ा सा सिकोड़ लेता है और वो दोहराते हुए कहता है इस मामले में चलो फिर चलते हैं। और इतना कहने के बाद जॉन अपनी मूवमेंट टाइप बैटल स्किल को एक्टिवेट करके जल्द से जल्द पीछे की तरफ चलने लगता है। तभी अचानक एक आवाज आती है, हर कोई रुको, आगे कुछ गड़बड़ है, कुछ तो है जो हमारी तरफ आ रहा है, हर कोई उन्हें मारने के लिए तैयार है। डीप डेसोलेट प्लेस पे अचानक वो युआन की जैसे ही आवाज आती है, ये सुनकर लोग जल्द से जल्द अपनी क्वी को अनलेस कर देते हैं। वे रुकते हैं और एक के बाद एक इसे महसूस करते हैं। उनके इंप्रेशन थोड़ा बदल गए थे क्योंकि उनके थॉट के अकॉर्डिंग लगभग 20 प्लस पावरफुल औरे थे जो बेहद वाइल्ड थे। हालांकि यहाँ पे आए हुए सभी लोग भी एलाइट टीम और क्लीन मेंबर्स थे, इसीलिए ये लोग अभी भी यहाँ पे इनसे डरते नहीं थे। साथ ही ऑब्वियसली इन सभी को पता था कि लाइफ डेड टॉम के डीप एरिया तक जाते हुए उन्हें इन चीजों का सामना तो करना ही पड़ेगा। आखिरकार लाइफ डेड टॉम में मौजूद ट्रेजर इतनी आसानी से तो मिल नहीं जाएगा। साथ ही वो वहाँ तुरंत ही कहता है हमें यहाँ पे इनके ऊपर घात लगाकर अटैक करना चाहिए और इन्हें जल्द से जल्द मारना चाहिए, क्योंकि हम यहाँ पे बहुत ज्यादा टाइम और एनर्जी को वेस्ट नहीं कर सकते। क्योंकि अगर हम यहाँ पे अपनी एनर्जी को वेस्ट करते हैं तो हम जान भी नहीं पाएंगे कि हम कैसे मरे। हालांकि वो यार ने जो कहा था वो थोड़ा सा कड़वा लग रहा था, लेकिन वास्तव में ये रियलिटी थी। इसीलिए इसके बारे में बहुत देर तक सोचने के बाद सभी लोग अपना सिर हिलाते हैं, क्योंकि वो इस बात से एग्री थे। और यह देखकर कि हर कोई एग्री है, हुओयान भी अपने हाथ को हिलाता है और तुरंत ही कहता है चलो फिर एक्शन लेते हैं। और थोड़ी देर के बाद हर कोई आसपास की छिपने की जगह में घुस गया होता है। साथ ही सभी ने अपने औरे को भी ढक लिया होता है। साथ ही वो उन लोगों से बचने की कोशिश करने लगते हैं जो आने वाले थे। तभी हम देखते हैं एक ब्लैक क्लाउड आता है, जिसके बाद अंतहीन धुआं छा जाता है। साथ ही यह धुआं जहां जहां से गुजर रहा होता है, जमीन पे केवल काले बादल ढकते जा रहे होते हैं, जैसे मानो दुनिया का अंत आ रहा हो। और यह बेहद भयानक था। तभी एक आवाज आती है, मेरी मदद करो, मेरी मदद करो। जो सुनकर सभी लोग हैरान होते हुए कहते हैं ये क्या चीज है, क्या ये कोई अग्रेसिव सोल है? और रेत है स्पिरिट, जैसा कि नाम से पता चलता है ये जो स्पिरिट है ये काफी खतरनाक होती है और ऐसी स्पिरिट के ओनर ज्यादातर स्ट्रांग लोग होते हैं या स्ट्रांग लोगों की सोल होती है जो कई साल पहले इस जगह पर मारे गए थे। साथ ही सभी ताकतवर लोग अपने लाइफ टाइम पर एक पावरफुल पावर को होल्ड करते थे और हाई लेवल के थे और अपनी लाइफ को एक्सेप्ट ना कर पाने के कारण ये लोग गुस्से से भरे हुए भी थे। साथ ही इस प्लेस के स्पेशलिटीज के कारण ये जो सोल थी ये म्यूटेटेड ट्रांसफॉर्मेशन से गुजरी थी और यहाँ की कोई एक ग्रे कलर की मिस्ट को क्रिएट करती है जो इन सभी की सोल को भी लपेट लेती है, जिसके कारण ये जो रेथ स्पिरिट है ये कई सालों तक जिंदा रह सकती है और अदर कल्टीवेटर्स के लिए ये एकदम मॉन्स्टर है, लेकिन पावरफुल लोगों के लिए ये एक मेडिसिन की तरह भी है। लेकिन इस सोल को रिफाइन करके आपको इस सोल के सबसे ज्यादा प्योरेस्ट फॉर्म को ही स्वेलो करना होता है। हालांकि इस वजह से जो रेथ स्पिरिट है इनकी क्वांटिटी भी बहुत कम है और कोई भी रेथ स्पिरिट अकेले बाहर नहीं घूमती, बल्कि ये सभी झुंड में होती हैं। साथ ही भले ये रेथ स्पिरिट कम हो, इनके झुंड में कम से कम 20 स्पिरिट होती हैं। इसीलिए यहाँ पे हर कोई इन रेथ स्पिरिट को देखता है और हैरान होता है। ऑब्वियसली हर किसी की नजर में ये रेथ स्पिरिट एक अच्छे एलेक्सर की तरह थी और ये सोचते हुए कई लोग तुरंत ही अपना सिर हिलाते हैं और अचानक ही अपने अपने ऑरे को अनलेस करते हुए इन रेथ स्पिरिट की तरफ दौड़ पड़े होते हैं। उन्हें जितना जल्दी हो सके मारने के लिए वो अपने अपने ट्रू बैटल स्किल्स को भी यूज कर रहे थे। और ये टाइम की बात है, हालांकि लगभग एक ही पल में सभी छिपे हुए लोग अपने छिपने के स्थान से बाहर आते हैं और इन्हें घेर लेते हैं। साथ ही सभी लोग तुरंत ही कहते हैं, बास्टर्ड रेथ स्पिरिट, काफी लॉन्ग टाइम से आपको नहीं देखा, लेकिन आप सब काफी लकी हैं जो आप हमसे मिले। आइए हम आपकी लाइफ को खत्म कर देते हैं और आपको इस लाइफ से मुक्त कर देते हैं। साथ ही आप हमारे लिए एक न्यूट्रिशन है, इसमें आपका भी फायदा और हमारा भी फायदा, तो मर जाओ। यहाँ हुओ यान भी इस टाइम पे हंस रहा होता है। पहले तो उसने सोचा था कि ये पावरफुल मैजिकल बीस्ट या कुछ और होंगे, लेकिन उसने कभी नहीं सोचा था कि यहाँ पे दिखाई देने वाली ये चीजें कोई बीस्ट नहीं बल्कि रेथ स्पिरिट है, जो कि स्टॉर्म की सबसे अच्छी चीजों में से एक मानी जा सकती है। साथ ही जैसे ही हुओ युआन ने अपने ऑरे को अनलेस किया होता, आसपास के सभी स्ट्रॉन्ग लोग भी अपने अपने ऑरे को अनलेस कर देते हैं, जो कि दिखाने के लिए पर्याप्त था कि वो इन रेथ स्पिरिट को हर कीमत में मार देना चाहते हैं। जिसके बाद हम देखते हैं दो एनर्जी अटैक, जो एक ग्रीन कलर का होता है और एक रेड कलर का, बीच में टकरा जाते हैं और टकराने के बाद एक शॉक वेव चारों तरफ फैल जाती है। साथ ही साथ यहाँ पे बिना चेहरों वाली ये ब्राउन फॉग की रेथ स्पिरिट अपने अपने हाथ में वेपन लिए होते हैं और बिना किसी आवाज के ब्लड एनर्जी का यूज कर रही होती है। लेकिन यहाँ पे इन स्पिरिट से लड़ने वाले पावरफुल लोगों के चेहरे भी उदास हो गए थे और उन्होंने अपने ऑरे को फुल लिमिट तक अनलेस कर दिया था। जिसके बाद हम देखते हैं कि फुसफुसाहट की आवाजें निकलती हैं और रेथ स्पिरिट की बॉडी पर सबसे वीक बॉडी पॉइंट्स की तरफ ये सभी लोग अटैक कर देते हैं। हालांकि दोनों लोगों या दोनों ग्रुप की पावर को एवरेज नहीं माना जा सकता था, लेकिन सामने वाले लोग काफी अच्छी तरीके से ट्रेन थे। हालांकि कोई बड़ी आवाज या इम्पैक्ट नहीं होता, लेकिन इस टाइम पे ये जो बैटल था ये सीधा था कि सामने वाले बंदों को पूरी तरीके से खत्म करना है, यानी कि लाइफ डेथ की तरह। इसलिए यहाँ हर किसी ने एक दूसरे के ऊपर पूरी पावर से अटैक किया था। यहाँ तक कि रेथ स्पिरिट के जो लीडर होते हैं उसका चेहरा भी एकदम कोल्ड होता है और उसके हाथ में एक लंबी सांप के आकार की तलवार होती है जो काफी घुमावदार की तरह होती है, जो एशियन कॉन्टिनेंट के एक स्ट्रॉन्ग पर्सन के वीक बॉडी की तरफ बढ़ गई होती है। और हम देखते हैं कि उसकी बॉडी में खून का बहता हुआ निशान देखा जा सकता था, मानो जैसे किसी जहरीले सांप ने उसे काट लिया हो। देखते ही देखते इस डेसोलेट प्लेस में एक के बाद एक लाशें बढ़ने लगती है। हालांकि यहाँ पे एशियन कॉन्टिनेंट के लोग और रेथ स्पिरिट के मारे जाने का सीन सरासर चल रहा होता है, लेकिन हमने देखा था कि यहाँ पे जो रेथ स्पिरिट का लीडर होता है उसने इन लोगों को मारने के लिए चाहे कितनी भी पावर या तरीका यूज किया हो, ये लोग अभी भी खत्म नहीं हो रहे थे। इसीलिए उसकी एक स्वॉर्ड ठंडी आई के साथ 5 स्टार डाउडी लेवल के चेस्ट में घुस गई होती है और उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए होते हैं। इस टाइम पे रेथ एम्परर जानता था कि अगर वो नहीं बचेगा तो वो यहाँ पे किसी को नहीं छोड़ेगा, लेकिन तभी उसे एहसास होता है कि उसके बीच रेथ स्पिरिट में से केवल 8 ही बचे हैं। हालांकि तभी वो इस मूवमेंट पे अपनी स्वॉर्ड को अचानक ही पीछे की तरफ अटैक करता है और 6 स्टार डाउडी के इंटरमीडिएट लेवल के आदमी के गले को छेद देता है, जिसके बाद वो तुरंत ही नीचे की तरफ झुककर जमीन में अपने पैरों को जोर से पटकता है और सीधा ही आसमान की तरफ उछल गया होता है, मानो जैसे वो यहाँ से भागना चाहता हो। लेकिन तभी अचानक एक साइड उसके बगल से गुजरती है और एक कोल्ड ऑरा उसे कवर कर लेता है, जिसने मानो उसे पूरी तरीके से सप्रेस कर दिया था। जिसके बाद उसे अपने रिच सिर के ऊपर एक रिच एनर्जी महसूस होती है और ये रेज एम्परर उसके इंप्रेशन बदल गए होते हैं। जिसके बाद वो अपनी हथेलियों को ऊपर उठाता है और अपने हाथ में ग्रीन लाइट को कंडेंस करके वो सामने के अटैक को रोकने की कोशिश करता है। हालांकि स्पिरिट लीडर द्वारा क्रिएट की गई जो ग्रीन कलर की शील्ड होती है उसके नीचे उसके नीचे स्पिरिट एम्परर के ऊपर एक जोरदार अटैक उसे हिट करता है और थोड़ी देर के बाद आखिरकार वो इस बमबारी को बर्दाश्त नहीं कर पाता और हल्की सी आवाज के साथ ब्लास्ट हो जाता है और बेचारा पीले चेहरे के साथ पीछे की तरफ जाता है। जिसके बाद एक आवाज आती है, रेज एम्परर, आज इस एम्परर ने कहा कि कोई भी यहाँ से नहीं जा सकता। और एक रेड शैडो चमकती है और यह वो युआन होता है जो ड्रैगन के पंजे की तरह रेज एम्परर को पकड़ने के लिए आगे बढ़ गया था और उसकी पूरी बॉडी से एक ब्लड की स्मेल को महसूस किया जा सकता था। वो युआन बुरी तरीके से यहाँ पे स्माइल कर रहा होता है। दूसरी तरफ रेज एम्परर, उसके पास सांस लेने का भी मौका नहीं था। वो तुरंत ही अपने ब्लड विंग्स को अपेयर करके एक चमगादड़ की तरह यहाँ से भागने लगता है। वो युआन को अपनी तरफ आता हुआ देखकर साथ ही उसने अपने दांतों को भी पीस लिया था और पूरी फाइटिंग क्विक का यूज करके पूरी पावर से यहाँ से भागा होता है। आई मीन पूरी पावर से अपने स्वॉर्ड को खींच लिया होता है क्योंकि उसे पता था भागने का तो कोई भी ऑप्शन नहीं। साथ ही साथ उसे यह भी पता था कि हुओ युआन की पावर 8 स्टार के कंप्लीट स्टेज के आसपास होनी चाहिए, इसीलिए उससे बचने के लिए इसने पूरी की पूरी पावर को अपने लिमिट तक लगा दिया था। साथ ही नीचे सड़क पे हो रही खतरनाक फाइट को देखकर जोयान, जो हजारों मील दूर घास के मैदान में खड़ा होकर फाइट देख रहा होता है, वो तुरंत ही बुदबुदाते हुए कहता है, ये सभी रेज स्पिरिट है जो यहाँ पे मारी जाएंगी। और वैसे भी इस कॉन्टिनेंट, यहाँ पर एशियन कॉन्टिनेंट के बहुत सारे पावरफुल लोग हैं, तो चाहिए रेज स्पिरिट कितनी भी ज्यादा पावरफुल या एलाइट क्यों ना हो, उन्हें आज बेहद परेशानी होने वाली है। आखिरकार हुओ युआन और साथ ही साथ दो लेट स्टेज 8 स्टार के वॉरियर हमेशा उसके अगल बगल होते हैं किसी भी मुसीबत में उसे प्रोटेक्ट करने के लिए। तभी ब्लड रेड फिगर तुरंत ही कहती है, रेथ स्पिरिट का सामना करते हुए जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। साथ ही साथ तुम्हें हुओ युआन की पावर का भी पता है, इसीलिए इनसे भी तुम्हें एक डिस्टेंस क्रिएट करनी चाहिए, क्योंकि एशियन तियान लॉन्ग क्लेन के कारण फ्यूचर में तुम्हें और भी पावरफुल लोगों का सामना करना होगा, इसीलिए अभी के लिए अलर्ट रहना बेहतर होगा। जो सुनकर जुआन अपना सिर हिला देता है और आह भरते हुए दिल के एक्साइटमेंट को दबा देता है और चुपचाप नीचे की सिचुएशन पर ध्यान देने लगता है। हालांकि यद्यपि एशियन एशियन कॉन्टिनेंट पर कई ताकतें हैं, इसीलिए भले यहाँ पे रेत स्पिरिट कितनी भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग या अंडरस्टैंडिंग के साथ क्यों ना हो, वो अभी भी अपने सपोर्ट को बनाए नहीं रख सकती थी। तभी वो यान भी कहता है, रेत स्पिरिट किंग होने के कारण तुम्हारे पास काफी सारी स्किल्स और टेक्निक्स हैं। हालांकि यहाँ पे रेत स्पिरिट को पकड़ लिया गया था और मजबूती से दबा दिया गया था। साथ ही रेत स्पिरिट की एट स्टार की स्टार्टिंग लेवल की पावर के साथ उसके लिए हुओ यान का अपोनेंट होना एकदम इम्पॉसिबल था, जो कि एट स्टार के कंप्लीट स्टेज पर था। साथ ही उसकी पावर टेक्निक्स इतनी ज्यादा फास्ट कि उसे केवल एक घोस्ट कहा जा सकता था। साथ ही ये फाइट दस राउंड से भी कम टाइम के अंदर ही खत्म हो गई थी। यहाँ तक कि रेत लीडर के चारों तरफ की जो मिस्ट होती वो फीकी पड़ गई थी, जिसके बाद एक बार फिर उसे सेंटर एयर में हुओ युआन द्वारा जोर से फिस्ट अटैक मारा जाता है और रेत स्पिरिट के पूरे के पूरे बंदे से खून की धारा बहने लगती है। साथ ही यहाँ पे हुओ युआन उसे मारने के लिए उसका बारीकी से पीछा करता है। दूसरी तरफ रेत एम्परर जो पीछे की तरफ गया था वो खुद को उठाते हुए और पीले चेहरे के साथ गुस्से से चिल्लाते हुए कहता, अगर तुम फिर से आने की हिम्मत कर, करते हो तो मैं अपने ओरिजिन कोर को ब्लास्ट कर दूंगा और इस जगह को भी। ये सुनकर हुओ युआन जो आगे की तरफ बढ़ रहा होता है एकदम शौक हो जाता है और शक भरी नजरों से रेत एम्परर को देखता है, जिसके बाद वो तुरंत कहता है, अगर तुम अपने सोर्स कोर को डिस्ट्रॉय करने की हिम्मत करते हो तो मैं उसे फिर से कंडेंस करने की हिम्मत रखता हूँ। साथ ही उसने जो वर्ड्स कहे थे वो काफी क्रुएल्टी से कहे होते हैं। दूसरी तरफ इस डेस्टिनी के बारे में सोचते हुए रेत स्पिरिट उसका पूरा चेहरा बदल गया होता है और उसने जो पाम पकड़ रखी थी वो कांपने लगी होती है। यहाँ पे हुओ युआन की फिगर जो कांपती है, ऐसा महसूस होता है मानो उसकी पूरी की पूरी बॉडी हवा में गायब हो चुकी हो। जब रेत एम्परर इसे देखता है तो अचानक ही उसके इंप्रेशन बदल जाते हैं। हालांकि इससे पहले कि वो पीछे हट पाता उससे पहले ही एक धुंधली रेड शैडो दिखाई देती है जो ब्लड रेड पाम को लेकर उसके ऊपर अटैक कर देती है और हवा में एक जोरदार ब्लास्ट की आवाज आती है और अपनी बॉडी में होने वाले तेज पेन के कारण जो रेत स्पिरिट होती है वो एक तीखी चीख के साथ कराह उठती है। यहाँ तक कि उसकी हथेलियों पे छाया हुआ ब्राउन कलर का फॉग एकदम बदल गया होता है, जिससे उसका कोर दिखाई देने लगता है और हुओ युआन ऑब्वियसली उसके कोर को तुरंत ही छीन लेता है। यहाँ पे हुओ युआन के हाथ में एक ब्लैक कलर का पर्ल था, जिसे देखते हुए उसके चेहरे पर एकदम हॉट और प्राउडफुल इंप्रेशन होते हैं। जिसके बाद हुओ युआन अपने एक साथी की तरफ यह पर्ल फेंकते हुए तुरंत ही कहता है, इसे संभाल कर रखो। जो सुनकर वो बंदा बिना किसी संकोच के तुरंत ही उसे रख लेता है। दूसरी तरफ जो रेत स्पिरिट किंग होता है वो तुरंत ही नाराज होते हुए कहता है, लुटेरो, भले ही आज मुझे अपनी जान जोखिम में क्यों ना डालनी पड़े, मैं तुम्हारे लिए इस चीज को इतनी आसान नहीं होने दूंगा। वो आसमान की तरफ देखते हुए जोर से चीखता है और वो पहले से और ज्यादा पावरफुल लग रहा था। साथ ही उसकी बॉडी लगभग दो तीन गुना ज्यादा पावरफुल एनर्जी और ऑरे को प्रोड्यूस कर रही थी। उसकी गुस्से से डूबी हुई आंखें वो युआन को घूर रही होती हैं और यहाँ पे रेत स्पिरिट लीडर की जो फिगर होती है एकदम ट्रांसपेरेंट हो गई थी। उसने सांप के आकार की जो स्वॉर्ड होती है उसे कसकर पकड़ रखा था और पीछे का फॉग कांप रहा होता है, जिसके बाद यह फिगर एक लाइट में बदल जाती है जिसने एक तेज साउंड वेव के साथ वो युआन के ऊपर अटैक कर दिया था। जो देखा हुआ यान तुरंत ही कहता है, क्या तुम मौत तक मुझसे लड़ना चाहते हो? अरे चाहे तुम कितनी भी ज्यादा हार्ड क्यों ना कर लो हार्ड फाइट, तुम निश्चित तौर पर मेरे लिए कोई मैच नहीं होगे। और ऐसा कहते हुए युआन अपनी फिस्ट को क्रिएट करते हुए एक लॉन्ग लॉन्ग नाइफ क्रिएट करता है जो गोल्डन ब्लड से बना हुआ लग रहा था और इसके अंदर से ब्लड और अनलेस होने लगता है और इसे पकड़ते हुए युआन अपनी जगह से बिल्कुल भी नहीं हिलता, बल्कि वो एक ब्लड शैडो और एनर्जी के साथ सीधा ही रेत स्पिरिट से टकरा गया होता है और अचानक ही धमाके की आवाज पूरे आसमान में गूंज उठी होती है और शौक भी चारों तरफ फैल गई होती है। देखते ही देखते हम देखते हैं कि रेत स्पिरिट किंग उसकी फिगर धीरे धीरे पार्टिकल्स में बदलते हुए गायब होने लगती है और हुओ युआन के एक ही अटैक से उसे जान से मार दिया गया होता है। और इसी के साथ इस बैटल को भी एंड माना जा सकता था, इसीलिए सभी लोग यहाँ पर आगे बढ़ बढ़ के तुरंत ही लूट के माल को एक दूसरे में बांट लेते हैं। साथ ही मौत का दलदल, बस यही चीज लोगों को डराने के लिए काफी थी। साथ ही इस चीज को देखते हुए हर किसी को समझना चाहिए था कि यह जगह कितनी खतरनाक थी। और इससे भी ज्यादा खतरनाक बात यह कि मौत के दलदल में चाहे आप कोई भी हो या कितने भी पावरफुल क्यों ना हो, आप उड़ नहीं सकते। यहाँ तक कि टेलीपोर्टेशन वो तो और भी पॉसिबल नहीं है। दरअसल चाहे कोई भी हो, यहाँ के दायरे में कदम रखने के बाद वे टेलीपोर्ट नहीं कर पाएंगे। यहाँ तक कि यहाँ के वॉइड में फ्लैक्चुएशन पैदा कर पाना ही किसी वॉरियर के लिए आसान काम नहीं होगा। हालांकि कोई नहीं जानता कि यहाँ पे ये सब क्यों है और ये प्लेस पूरी तरीके से अदर प्लेसेस के कंपैरिजन में बहुत धीमा क्यों है, लेकिन ईस्टर्न कॉन्टिनेंट के ज्यादातर लोगों को एक्सेप्ट करना होगा कि एक लौता ऐसा प्लेस है जहाँ पे एंसेस्टर लेवल का वो लेजेंड जो मिथ में मौजूद है यहाँ पे रहा करता था। इसलिए ये चीज इसे साबित करने के लिए काफी थी कि उसके प्लेस को कोई आसानी से ट्रैवल कैसे कर सकता है या क्रैक कैसे कर सकता है। हालांकि थोड़े टाइम के अंदर हर कोई इस चीज का आदी हो गया होता है। वो तुरंत ही कहते हैं यहाँ मौत का दलदल आसान नहीं है, सभी लोग एक साथ आए। जब सभी लोग इस सीन को देखते हैं तो वो थोड़ा शौक हो जाते हैं। आखिरकार डेथ स्वैम्प या दलदल कोई ऐसी जगह नहीं है जिसे केवल डेथ बर्ड के साथ एक्सप्लेन किया जाए। अगर आप इसको एक्सप्लेन करना चाहते हैं तो आपके दिमाग में बिना किसी हिचकिचाहट के तुरंत आपको कहना चाहिए उदास, भयानक, घटिया और खतरनाक। साथ ही यहाँ पे इस दलदल को देखते हुए कोई भी इसमें आसानी से नहीं उतरता, बल्कि वो इसे दूर से देख रहे थे। इसकी बदलू बदबू उनकी नाक को जला रही होती है। ऐसा लग रहा था कि उनके पेट का सब कुछ बाहर आ जाएगा और बहुत कम क्वांटिटी में लोगों को छोड़कर बाकी सभी बिना किसी हिचकिचाहट के अपने सेंसेस को बंद कर लेते हैं, खासकर वो लोग जो स्ट्रांग नहीं थे। तो चलो गाइस, अब इसके साथ नेक्स्ट एपिसोड में देखेंगे क्या होने वाला है। क्या ये लोग इस खून के दलदल को पार कर पाते हैं या नहीं, तो जो होगा नेक्स्ट एपिसोड में होगा। Bye bye three family, good afternoon.